स्वागत है। सबसे पहले हरियाणा के रेवाड़ी से दीप्तिमयी मिश्रा जी स्क्रीन पे। दीप्ति मैम नमस्ते, गुड आफ्टरनून। दीप्ति मैम क्या करते हो रेवाड़ी में और कब से शेयर बाजार से जुड़े हो दीप्ति जी?
नमस्ते सर। नमस्ते सर।
हाँ दीप्ति मैम आवाज आ रही है। मैं पूछ रहा था शेयर बाजार में आए हुए कितना समय हो गया, कब से जुड़े हुए हो?
सर एक साल।
एक साल से। खुद ही कर रहे हो, कोई ब्रोकर मदद कर रहा है या घर पे कोई मदद कर रहा है?
ना सर, ब्रोकर कोई नहीं है, मैं कर रही हूँ, मेरे हस्बैंड के थ्रू आउट कर रही हूँ, वो मेरे को हेल्प कर रहे हैं।
आप और हस्बैंड करते हो?
जी।
हाँ, तो आप भी डिसाइड कर रहे हो या हस्बैंड डिसाइड कर रहे हैं लार्जली? निर्णय कौन लेता है स्टॉक का?
मिले जुले साथ में मिलजुल के बात करके सारे करते हैं।
कितने साल हो गए शादी को?
शादी को सात साल हो गए।
तब तो अच्छा चल रहा है। सात साल भी मिलजुल के डिसाइड कर ले रहे हैं तो राहुल जी ये तो सराहनीय है, है ना?
जी बिल्कुल आशीष जी, बिल्कुल सराहनीय है। और मिलजुल के सलाह करके स्टॉक्स ले रहे हैं, तो इससे अच्छी बात क्या हो सकती है।
हाँ, पहला दूसरा तीसरा साल तक ठीक था, सात साल तक ऐसे मिलजुल के चलाना वेरी गुड।
पढ़ाई के कोई
दीप्ति भाई जी पहला सवाल कौन सा आज का?
सर मेरा पहला सवाल है IOCL के बारे में।
हाँ
हम्म, सर मैं इसमें पंद्रह सौ शेयर है IOCL में।
ओके,
तो 98 में जब था इंक्रीज हुआ क्रूड ऑयल तो एवरेज में 86 तक आ गया था। तो मैं
तो अभी अपना खरीद का भाव 86 है कि एवरेज 96 है?
एवरेज 90, 98, 96 और 98 एवरेज था।
हाँ, बड़ा अच्छा लिया दीप्तिमयी जी, लेकिन क्यों लिया था? लंबी अवधि के लिए लिया था या सोचा अच्छा भाव है ले लेते हैं, कुछ दिनों में तेजी आएगी निकाल देंगे? लॉजिक क्या था?
नहीं सर, ल- लंबी अवधि के लिए लिए थे।
हाँ, और
और डिविडेंड डिविडेंड भी आ रहे थे इसमें।
बिल्कुल सही कह रहे हो, डिविडेंड के लिए तो जानी जाती है ओएमसीज, बिल्कुल ठीक। अच्छा, आपने लिए भी सही जगह, अट्रैक्टिव था लोअर लेवल्स पे सारे स्टॉक्स, तीनों ओएमसीज इनफैक्ट। अच्छा, लंबी अवधि मतलब दीप्ति मैम मन में क्या है, कितने महीने कितना साल, क्या सोच के बैठे हो?
सर फोर इयर्स।
फोर इयर्स, चार साल कैसे सोचा आपने? लोग तीन सोचते हैं, सात सोचते हैं, पांच, चार क्यों सोचा? कोई रिक्वायरमेंट है क्या? मतलब इसलिए पूछ रहा हूं। ऐसे मतलब लंबी अवधि मतलब कई सालों के लिए रख सकती हूँ, ऐसी कोई दिक्कत नहीं, ऐसा मान के चलता हूं। राहुल जी हाँ,
सर एक सौ ऐसा टारगेट है मेरा एक सौ पचास तक, इसीलिए तीन से चार साल तक सोच रही हूँ।
क्या टारगेट रखा है? 150
जी सर।
रीजनेबल टारगेट है और टाइम पीरियड भी बढ़िया है। राहुल जी मिल जाएगा क्या?
जी आशीष जी, मुझे लगता है कि बिल्कुल मिलेगा। देखिए 2017 के आसपास का हाई है 150 और उसके बाद से देखा था कि काफी डिक्लाइन आईओसी के अंदर देखने को मिला था, बट हाल फिलहाल में ही जिस तरीके से ओएमसीज का प्रदर्शन रहा है और प्लस साथ में जिस तरीके से अभी वॉर के चलते जिस तरीके से क्रूड ब्रेंट प्राइस के नीचे आए हैं, वहां से आईओसी और बाकी ओएमसीज को काफी अच्छा फायदा होता हुआ दिख रहा है। मुझे लगता है कि अगर इनके पास में पेशेंस है और वे बने रहें तो डेफिनेटली इनको 150 के लेवल आने वाले समय में देखने को मिलेंगे। इमीडिएट बेसिस पे एक 115 रुपए के आसपास एक हर्डल है। अगर शॉर्ट टर्म का इन्होंने अगर ये पिक लिया होता तो मैं 115 रुपए के आसपास इनको प्रॉफिट बुकिंग की सलाह देता, बट चूंकि इनका नजरिया लंबा है तो मेरा मानना है कि 150 के लक्ष्य के लिए आप डेफिनेटली यहाँ पे आईओसी के अंदर बने रह सकते हैं। स्टॉप लॉस का जरूर ध्यान रखें। देखिए यहाँ पे जो स्टॉप लॉस बन के आ रहा है वो करीबन 98 रुपीज के आ रहा है, जो कि आपके एवरेज प्राइस के ऊपर ही है। तो मेरा मानना है कि आप जैसे जैसे प्राइसेस अपसाइड जाते जाएं वैसे आप स्टॉप लॉस को ऑन दी अपसाइड बढ़ाते जाएं, ट्रेल करते जाएं, और मुझे लगता है कि आपको आईओसीएल के अंदर वैसे ही डिविडेंड पेइंग अच्छी खासी डिविडेंड पे करती है, तो यहाँ पे आपको काफी अच्छा मुनाफा और लंबे अवधि में एक अच्छा खासा रिटर्न्स जनरेट करके दे सकती है कंपनी।
ना रीजनेबल टारगेट भी रखा है आपने, डेढ़ सौ की बात करो तीन से चार साल में, सुनने में अच्छा भी लग रहा है, पॉसिबल है, लाइकली है, राहुल जी भी मानते हैं। करंट सिनेरियो में 98 मेरा स्टॉप लॉस है। जैसे जैसे तेजी आएगी इस स्टॉक में आप अपने स्टॉप लॉस को ट्रेल करिएगा। जैसे जैसे तेजी आएगी मतलब राहुल जी अगर भाव एक रुपए बढ़ेगा तो स्टॉप लॉस निन्यानवे हो जाएगा, भाव दो रुपए बढ़ेगा स्टॉप लॉस सौ रुपए जाएगा, ऐसे होता है क्या? कैसे होगा ये ट्रेल कैसे करूंगा आपकी गाइडेंस के बिना?
नहीं आशीष जी, आशीष जी जी आशीष जी, मेरा मानना है कि जो इमीडिएट बेसिस पे एक टारगेट है, एक, एक रेजिस्टेंस है 115 रुपए के आसपास, अगर स्टॉक ये वहां जाता है तब इनको स्टॉप लॉस जो अभी 98 है उसको बढ़ा के करीबन 104 105 पे ले जाना चाहिए और इसी स्टैगर्ड मैनर में कम से कम 10 से 15 परसेंट ऑन दी डाउन साइड एक, एक स्टॉप लॉस बनाते हुए चलना चाहिए, ताकि जो भी इनका मुनाफा है वो कम से कम पॉकेट्स में सिक्योर्ड रहे।
परफेक्ट। चलिए मीनू जी के पास जा रहा हूं। मीनू सैनी नोएडा से जुड़ती हुई। मीनू मैम नमस्ते, क्या करते हो आप नोएडा में?
अ, नमस्ते, मेरा नाम मीनू है और मैं शेयर्स मार्केट में काफ़ी टाइम से काम कर रही हूँ और मैं टेक्निकल एंड फंडामेंटल्स भी शेयर्स लेती हूँ और इंट्राडे भी शेयर्स लेती हूँ और अभी मैं फ़िलहाल मैं अभी टीचर हूँ, पर मैं शेयर्स मार्केट से जुड़ी हुई हूँ।
अरे वाह, चलिए समय कम है। मीनू मैम आपका पहला सवाल कौन सा, स्टॉक वाला?
मेरी पहली क्वेरी ये है कि मैंने भेल के 97 शेयर्स लिए 134 पे, तो मैं ये जानना चाहती हूँ क्या मैं इसको होल्ड करूँ या फिर इसको सेल कर दूँ।
भेल के 97 क्वांटिटी 134 पे।
फिर राहुल जी क्या करा जाए? ये वैसे घूमा तो बढ़िया है, कन्विक्शन फंडामेंटली तो बन रहा कई लोगों का, लेकिन टेक्निकली और फंडामेंटली समीकरण आपको कैसे लग रहे हैं?
जी मेरे को आशीष जी इसके समीकरण काफी अच्छे नजर आते हैं, मैं इनको होल्ड की ही सलाह दूंगा। स्टॉक की जो इन्होंने सिलेक्शन की है बिल्कुल अच्छी करी है। एक सौ तीस रुपए के आसपास एक कंसोलिडेशन चल रही थी स्टॉक की हाल फिलहाल में, वहां से ऊपर जाते ही ब्रेकआउट मिला है और फॉलो बाइंग भी हमको विजिबल दिखती है यहाँ से। इमीडिएट बेसिस पे 146 के लक्ष्य बन के आ रहे हैं। मेरा मानना है अगर इनका शॉर्ट टर्म का नजरिया है तो इनको एक सौ तीस रुपए के स्टॉप लॉस के साथ में एक सौ छियालीस रुपए के टारगेट के लिए इनको, अ, बीएचईएल को होल्ड करना चाहिए।
परफेक्ट। दीप्ति मैम अगला सवाल।
सर जेएस जेएसडब्ल्यू इंफ्रा इंफ्रा के बारे में पूछनी थी मेरे को सर। इसमें आईपीओ निकली थी मेरी,
हाँ, आईपीओ के समय।
तो इसमें क्या करना है? तीन लॉन्ग टर्म के लिए रखे हैं ना, क्या इसका व्यू है, एक बार बता
हाँ, अब यार ये चला तो बढ़िया है राहुल जी। अब इसमें चार्ट्स बहुत ज़्यादा लंबे होंगे नहीं, डेटा बहुत ज़्यादा होगा नहीं, फिर भी 119 का इशू प्राइस 200 प्लस पे खड़ा हुआ है, कमाई बढ़िया हो गई है, रखे रहूं क्या?
जी आशीष जी, मेरा मानना है बिल्कुल रखे रहना चाहिए। देखिए टेक्निकल चार्ट्स पे तो ज्यादा डेटा नहीं है, बट जिस तरीके के फंडामेंटल्स बन के आ रहे हैं, कंपनी काफी स्ट्रांग है और मेरा मानना है लॉन्ग टर्म होल्डिंग में काफी अच्छी बेनिफिट, अ, ये दे सकती है। ऑलरेडी इनके पास में अच्छे खासे गेन्स हैं, तो ट्रेलिंग स्टॉप लॉस को यूज करते हुए जो कि एक सौ नब्बे पे बन के आ रहा है, उसके साथ में आप ट्रेल करते हुए चले। मेरा मानना है कि आपको लंबी अवधि में जेएसडब्ल्यू इंफ्रा काफी अच्छे रिटर्न्स दे सकता है।
बढ़िया डिसाइड कर रहे हो दीप्ति मैम आप और हस्बैंड। ioc भी बढ़िया है, आपके लक्ष्य भी हासिल होंगे राहुल जी मानते हैं, और जेएसडब्ल्यू इंफ्रा में कमा बढ़िया रहे हो आप, होल्ड करो 190 के स्टॉप के साथ होल्ड करके चलो। मीनू मैम अगला सवाल।
मेरी दूसरी क्वेरी ये है कि मैंने nbcc के शेयर्स लिए हैं 67.95 पे 70 शेयर्स लिए हैं और इसमें भी मैं यही जानना चाहती हूँ कि इस शेयर्स का क्या फ्यूचर है, मैं इसको होल्ड पे रखूँ या सेल कर दूँ।
क्या करें राहुल जी?
अ, देखिए आशीष जी, वैसे तो स्टॉक काफी अच्छा है, बट हाल ही में जो इन्होंने सितंबर क्वार्टर के नतीजे पेश किए थे वहां पे, अ, थोड़े कमजोर नतीजे पेश किए हैं। अ, देखिए स्टॉक का सिलेक्शन सही है, बट एंट्री लेवल्स मुझे यहाँ पे थोड़े से, अ, स-, अ, लगता है कि इनको और निचले स्तर से लेना चाहिए था। बट देखें तो करंट लेवल पे स्टॉक सेवेंटी टू रुपीज के एक इमीडिएट रेजिस्टेंस के साथ में बैठा हुआ है। मेरा मानना है सेवेंटी टू रुपीज के आसपास एक प्रॉफिट बुकिंग आ सकती है स्टॉक के अंदर। मेरा मानना है अगर शॉर्ट टर्म के लिए लिया है तो सेवेंटी टू रुपीज के आसपास आप इसमें एग्जिट लें। और मैं एक और इन्हें सिलेक्शन बताना चाहूंगा जहां पे ये अपना जो इस स्टॉक के बाद में जो पैसा निकलेगा वहां पे ये, अ, निवेश कर सकते हैं।
तो 72 पे एग्जिट कहाँ करेंगे राहुल जी, फिर कहाँ लगाया जाए पैसा?
देखिए सर, एक कंपनी है कैप्टन पाइप्स लिमिटेड, जो कि बहुत ही अच्छी पीवीसी पाइप्स और फिटिंग बनाने की एक बहुत ही शानदार कंपनी है। एग्रीकल्चर और प्लम्बिंग के क्षेत्र में काम करती है और इन्होंने अभी सेटअप किया है ग्रीनफील्ड प्लांट का अहमदाबाद के पास में, जो कि मुझे जो कि इसकी कैपेसिटी करीबन 20,000 मीट्रिक टन से भी बढ़ाने वाला है। मेरा मानना है कि जिस तरीके के H1 के प्रदर्शन इनके रहे हैं, रेवेन्यू फ्रॉम ऑपरेशन करीबन यहाँ से काफी अच्छे इन्होंने पेश किए हैं और एबिटा मार्जिन भी सही लेवल्स पे 9.75 के आसपास बैठती आ रही है। टेक्निकली भी वीकली चार्ट्स हमें सजेस्ट कर रहे हैं कि 20 के लेवल पे, 20 रुपए के लेवल पे 889 डेज का वेटेड मूविंग एवरेज है। मुझे लगता है कि एक यहाँ से बाउंस एक्सपेक्टेड है, तो मेरा मानना है कि यहाँ से आप स्टॉक को परचेज कर सकते हैं पच्चीस रुपए के लक्ष्य के लिए और जो आपको स्टॉप लॉस बनाना होगा वो रहेगा उन्नीस रुपए का for the target levels of twenty five in Captain Pipes Limited.
25 के लक्ष्य के लिए, ठीक है। तो आइडिया ये है कि वो nbcc ऊपरी स्तरों पे मुनाफा बांधें और चाहें तो ये विकल्प के तौर पे एक स्टॉक आपकी स्क्रीन पे। चलिए इस नोट पर Meenu ma'am, Deeptimayi ji, thank you so much जुड़ने के लिए। राहुल जी, ब्यूटीफुली सारी क्वेरीज सॉल्व करने के लिए आपका भी खास तौर पे धन्यवाद। क्विकली छोटा सा ब्रेक, ब्रेक के उस पार चाचा जी से कराऊंगा मुलाकात। स्वागत है उन्नीस आठ सौ के अब ऊपर के ट्रेजेक्टरी पर भारतीय बाजार इस समय कामकाज करता हुआ banknifty के।